Hello everyone, I am Akhil आप सभी का स्वागत करता हूँ S8 Zero Online Platform पर जहां डैली मौर्णिंग में शुबह छेपज़े हैं हमारे एक बोटेंट सेस्ट नुटाइज़े से हम All India Delhi Current Affairs डिस्कस करते हैं तो आज है 12 जुलाई 2020 और आज के Current Affairs के बनने वाली सभी क्यूशन हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे जाने वाली सभी पर्तियों की तपरिक्षा होगे लिए काफी मैतोपूर्ण है अतिक जानकारी के लिए www.estate0on.in पर विजिट कीजिए साथ ही COVID-19 मामारी के कार्ण अगर Best Study है तो है Online Study और Coaching भी अगले 2-3 महिने में नहीं खुलने वाली है और Online Education में सबसे Best Study Material State0 Online Platform पर www.state0.in website पर उपलब दे वहाँ पर जाके भी आप Courses परसेज करके Video Lecture पर आप्ट कर सकते हैं साथ ही हमारे Courses की वीडियो YouTube पर भी अप्लोड की जाती है वह भी आप प्राप्ट कर सकते हैं इस वीडियो की description ने हमने अन्य वीडियो Courses के भी link डाल दिये हैं साथ ही हमारे WhatsApp ग्रूप को भी आप जोइन कर दीजिए जिससे आने वाली सभी PDF आप WhatsApp ग्रूप से प्राप्स कर सकते हैं शुरू करते हैं आज का important current update session इस वीडियो के लाश्ट में आपको एक question of the day मिलेगा जिसका answer आपको comment box में comment करके देना है ये पिछली वीडियो का question of the day इसका answer discuss कर दें काफी student ने इसका right answer दिया है Recently Reliance has launched with video conferencing app with unlimited free calling इस question का right answer था C. GeoMeet हाली में Reliance Industry ने GeoMeet एक video conferencing app launch किया है इससे पहले बारत के उपराश्चापती स्रीवेंके नाइडू जी ने बैंगलूरू से एक social media app elements भी launch किया तो आज का first question के तरफ चलते हैं recent world population day when has it been celebrated तो इस question का right answer है C. 11 July हाली में 11 जुलाई को विश्वे जनसंख्या दिवस मनाया गया विश्वे जनसंख्या दिवस मनाने का उद्यश्चे जनसंख्या के परती लोगों में जाग रुकता फिलाना जनसंख्या पर नियंतर्ण करना साथ ही कैसे एक healthy population जनसंख्या दिवस के इस पर विशेश फोकस करना है इस साल COVID-19 परिश्वे जनसंख्या दिवस और भी इंपोर्टेंट हो जाता है इस साल विश्वे जनसंख्या दिवस का थीम था Putting the Breaks on COVID-19 Safeguarding the Health and Rights of Women and Girls काफ़ी important theme है यह आपको याद रखनी है सहयुक्त राश्च्र 12 हर साल यह दिवस मनाये जाते है सहयुक्त राश्च्र का मुख्या लगापए नियोर्क सहयुक्त राजिम सहयुक्त राश्च्र कोस के कारेकारी निदे सकोने नतालिया कनेम और इसकी स्तापना कब हुई 1969 इस वीडियो का आप सभी education group में अपने friends के साथ सेर किजिए जिससे उन्हें भी इस वीडियो का लाप रापत हो सके next question who has recently formed a working group to form the Indian pandemic risk pool थाली में IRDII ने एक risk pool develop किया जिससे covid-19 की जोखिम की जाच की जाएगी साथ ही इससे जुड़े अन्य प्रांतियों को दूर कर जागूपता फैलाई जाएगी तो इस question का right answer था B.I.R.D.A.I. next question who has been appointed the new acting president of hockey India recently तो आली में hockey India के ने president हाली में hockey India के ने president की न्यूक्ति की गई मनिपूर के ज्यानेंद्रा निगोंबाग को होके इंडिया का अध्यक्ष न्यूक्ति की आ गए इस question का right answer है C. ज्यानेंद्रा निगोंबाग इन्होंने मौमद मुस्ताक की जगले जिनोंने आली में निजी कार्णों से अपना इस्तीफा सौप दिया होकी इंडिया की स्थापना कब की गई 20 मई 2009 होकी इंडिया का मुख्याल है का इस्तीत है न्यू दिल लिग next question recently which country इस्तीरों has announced the launch of Amzonia first satellite from which country ठाली में इस्तीरों ने गोशना किये कि वो Amzonia first satellite को अगस्त में launch कर देंगा तो ब्राजिल का satellite है जिसे PSLV से launch किया जएगा PSLV polar satellite launch vehicle polar satellite launch vehicle दो रहा इसे launch किया जएगा तो इस question का right answer है D. ब्राजिल ब्राजिल की राजदानी ब्राशी लिया है और ब्राजिन के राश्टपती जायर वोल्सोनोरा ब्राजिल के राश्टपती जायर वोल्सोनोरो इंडिया के 26 जनवरी गंटांतर जिवस पर विशीष्ट रती थी और मुख्य रती थी भी थे ब्राजिल के राश्टपती जायर वोल्सोनोरो हाली में COVID-19 पोजिटिव भी पाई गया है ब्राजिल की मुद्रा के है ब्राजिल की मुद्रा ब्राजिलीनी रियल है इस सेटलाइट को इसरो लॉंज करेगा इसरो से जुड़े कुछ इंपोर्टेंट फैक्स देखते है इसरो के निर्देशक को ने के सिवन इसरो का मुख्या लेगा इस्तित है बैंगलूरू करनाट कप इसरो की स्थापना कप की गी 1969 इस क्यूशन से इतने इंपोर्टेंट फैक्ट्स आपको जानने को मिलें नेक्स्ट क्यूशन रिसेंटली विच इस्ट्रेट पुलिस इस्ट्रेशन एज बिन हाली में certificate जारी किया है जिसे देश का सर्वत्तम best certificate best पुलिस थाना गोसित किया गया है ग्रेमत्राले पुलिस थानों की ranking करता है जिसमें डीज़ेपी डीज़ेपी कॉन्फरेंस में क्रेमत्री अमित्सा द्वारा यह certificate उत्कृष्ट रप certificate of excellence परपदान किया गया है हिमाचल परदेश की राज़दानी तो हिमाचल परदेश की राज़दानी यह आली में बनाई गई आपको comment box में comment करके बताने हिमाचल परदेश की राज़दानी के है माचल परदेश की मुख्यमत्री कोन है जैराम ठाकुर्ज हिमाचल परदेश की गवर्णर बंडारू जत्तातरे Next question Which countries Boeing company has delivered the last five AS-64E Apache fighter helicopter to the Indian Air Force at Hinden Air Force Station भारत ने America की company Boeing से हाली में 22 Apache विमान खरी दे थे तो इस question का right answer is B America जिसमें says 17 विमानों की पहले ही डिलीवरी हो चुकी थी बचे वे 5 विमानों को भी अमेरिकी company Boeing ने हाली में डिलीवर्ड कर दिया Boeing company से ही बार्ड ने 22 Apache विमान खरी दे थे तो इस question का right answer है अमेरिका Boeing का मुख्यले का इस्तित है Chicago, America और Boeing की स्थापना कप की गी? 15 जुलाई 1916 Boeing के अद्धेक सोर CEO कोन है? David L. Calhoun नेक्स्ट क्यूशन Recently by whom Artificial Intelligence based launched a same digital platform has gone तो आली में Artificial Intelligence पर सभी tech company गोर्मिंट तब अन्य कंपनियों जोरा विसेज फोकस किया दर है फ्यूचर में Artificial Intelligence से ही अन्य गतिवितिया संचालित की जाएं तो आली में Ministry of Skills ने Artificial आदारीद एक digital platform असीम लॉंच किया तो इस क्यूशन का राइट आंसर है A. Ministry of Skills इस platform दुरा आत्म निर्बर skilled employee में पिंग की जाई साथ ही रोजगार से जुड़े अन्य मुद्दों को भी से सोल किया जाई केंदरी एक कोशल विकास और उद्द्यमींता मंत्री को ने मेंदर नत पांडे जी नेक्स क्यूशन वर्ज एडिशनली वोन अन्फिल्स इन्विरिमेंटल अवार्ड थाली में अन्फिल इन्विरिमेंटल अवार्ड भारती बटालियन ने जीती है इस क्यूशन का रहिट अंसर है A. इन्डियन बटालियन लेबनोन में संयुक्त राश्य अंतरिम बल के साथ एक इन्डियन बटालियन तेना थी जिसे पुरुसकार परदान किया गए इन्डियन बटालियन ने रिड्यूज और रिसाइकल करके प्लास्टिक कवपियों किया साथ ही ग्रीनाउस गैसों को भी इन्डियन बटालियन ने निंतरित किया तक खाज से भी गड़ों का निर्मान कर व्याष्ट को रिसाइकल किया इसलिए इन्डिया की बटालियन को पुरुसकार दिया गए यूनिफिल मिशन की लिडर्शीप मेजर जनरलिष्ट फनो डेल कोल जीन नेक्स्ट क्विशन विच वर्चुल मेटिंग ऑफ दा इंडिया यूए यूपिय यूनियन सम्मिट विल बी हैल्ट रिसेंटी इस क्विशन का राइट आंसर है ए फिफ्टीथ पंदरवी निवेस राजनेतिक शुरक्षा ता आर्थिक सेयोग जैसे मुद्दों पर होने वाली भारत यू यूरोपिय संग यूनियन की सिखर सम्मिलन का वर्चुल आयोजन परदान मंतरी नरेंद्र मोदी ता यूरोपिय यूनियन के अद्देक्स उर्सुला वान डेर के अद्देक्स्ता में हाली में किया गए कोविड नाइंटीन परिस्तितियों के बीच में वर्चुल मेटिंग का यूजन किया गए जिसमें राजनेतिक साम्रीक तथा आर्थिक स्योग जैसे मुद्दों पर विचार व्यक्त किये गए नेक्स्ट क्यूसन वो वस रिसनली एमादू गौन कुलिबली डाइड तुसक्यूसन का राइट आंसर है पॉलिटीशन डी पॉलिटीशन हाले में एमादू गौन anyways कुलिबली डाइड राइड कोष्ण के पर्दान मंत्री थे इनका नीदन हो गया है या हाले में फ्राटस से इलाज ग्रागे लोटे थे जिसके बाद में इनका नीदन हो गया डाइड री कोष्ण के राष्टपती अलसिन उठा रहा है नेक्स्ट अब चलते हैं हमारे कुछ इंपोर्टेंट वलनेर क्यूशन की तरफ ज़ाने वाले एक्जाम्स के लिए काफी मैतोपूर्ण तो इस क्यूशन का राइट आंसर है वलनेक क्रोड रूपीज नेक्स्ट क्यूशन ल 누क इस क्यूशन के लिए टॉन्य वरियंस पेड्स इंप मुंबूइ नेक्स्ट क्यूशन, दा सेंटर गोवर्मेंट है रिशनली अप्रूट तो इन फर्श कैपिटल ओफ थरी पब्लिक सेक्टर जनरल इंशोरेंस कंपनीज तो इस्टेंट तो इस्टेंट गोवर्मेंट ने बारा जर चार्शू पचास क्रोड पर बीमा कंपनियों में निवेश किया जिससे बीमा कंपनियों को मजबूत किया जा सके नेक्स्ट क्यूशन, इंडियन आर्मी एज रिशनली इंस्ट्रक्ट दा जवान शूट डिलेट एज मैनी एप्स इंक्लोड फेस्बुक, टिक टॉक, इस्क्यूशन गराई टैंसर है, 89 एप्स, इंडियन आर्मी ने ल क्या होगे हैं, इस्क्यूशन का अनसर आपको कमेंट बोक्स में गिलेड़ साथ हैं, शाहिन एपको कमेंट बोक्स में अधिक से अधिक, जितना भी आप लिखेंगे उतना ही आपको जादा लरणे होगा, साथ है आपकी राइटिंग स्किल्स भी डालोप ओगी नेक्स्ट रिसेनली विच इस्टेट गोवर्मेंट हैज लाउंच्ट नेकर सम्मान योजना चार ओप्षन आपके सामने राइट आंसर आपको कमेंट बोक्स में कमेंट करके देना थेंक्स फर वोचिंग थेंक्यू पेश्ट अफ लग गोट बेलेश्ट योजना